हालांकि कई दिनों से बोला जा रहा था कि ग्रुप डी का रिजल्ट हर हालत में नवंबर लास्ट वीक में आ जाएगा, लेकिन अभी तक इसके रिगार्डिंग कोई ऑफिशियल अपडेट आई नहीं थी। लेकिन अभी हाल ही में यानी आज ही के न्यूज़ में जो है न्यू दिल्ली से छपने वाले दैनिक भास्कर का संस्करण, जो कि न्यू दिल्ली से छपता है और रेलवे का हेडक्वार्टर भी न्यू दिल्ली में है, तो इसने एक अपडेट दिया है और इसे हम काफ़ी हद तक ऑथेंटिक मान सकते हैं आपके रिजल्ट के रिगार्डिंग। तो देख लीजिए, ये आज ही का न्यूज़ है, सत्रह नवंबर का छपा हुआ न्यू दिल्ली से है और इसमें जो खबर आई है वो आपके काम की है। तो क्या खबर है उस पर आते हैं डायरेक्ट। तो देखिए यहाँ पे आरआरबी ग्रुप डी का परिणाम इसी सप्ताह घोषित होने की संभावना है। रेलवे ग्रुप डी की रिजल्ट का परीक्षा परिणाम इस सप्ताह घोषित होने की उम्मीद की जा रही है। सूत्रों की माने, सूत्रों का कहने का मतलब है कि इनको जो रिपोर्टर हैं और वो कहीं ना कहीं रेलवे अधिकारियों के संपर्क में रहते हैं, रेलवे के मंत्रियों के संपर्क में रहते हैं, जहां से इनको जानकारी मिलती है। तो ग्रुप डी की परीक्षा पांचों चरणों का परिणाम एक साथ आ सकता है, यानी सारे के सारे चरणों का एक साथ आएगा और आना भी चाहिए क्योंकि उसके बाद तो फिर आपका फिजिकल होगा। अभ्यर्थी इन एक साथ इन पांच चरणों का रिजल्ट रेलवे बोर्ड के आधिकारिक वेबसाइट पर चेक कर सकते हैं। छात्रों को इस परीक्षा से जुड़े सभी अपडेट्स को ध्यान से पढ़ना चाहिए। परीक्षा में चयन प्रक्रिया तीन चरणों में होगा और इसी के बारे में बताया गया है कि मेडिकल होगा, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, इस तरह से बताया गया है। तो देखिए ये अपडेट को आप काफ़ी हद तक सही मान सकते हैं। और अगर बात करें कि अगर आपका रिजल्ट जैसे बोला जा रहा है कि आज सत्रह तारीख है, तो बोला जा रहा है कि एक सप्ताह के बाद आएगा, तो लगभग चौबीस तक इसकी माने तो आ जाना चाहिए। अगर चौबीस तक नहीं, अगर एक दो दिन ज़्यादा भी मान ले तो हर हालत में जो है तीस तारीख तक तो आपका रिजल्ट आ ही जाएगा। क्योंकि आप खुद ही समझ सकते हैं कि रेलवे ने क्या बोला है कि जनवरी तक वो पूरा फिजिकल जो है रनिंग का आपका कंप्लीट करा लेगी। तो जनवरी में कराने के लिए उसको हर हालत में नवंबर में रिजल्ट देगा, तो उसके बाद एक महीना का समय भी तो दिया जाना है ताकि स्टूडेंट फिजिकल की तैयारी कर सके। तो जनवरी पूरा कंप्लीट आपका फिजिकल, या फिर आप मान के चलिए कि दिसंबर में भी पच्चीस तारीख से शुरू हो सकता है आपका फिजिकल का एग्जाम, और ये जन, जनवरी तक कंप्लीट करवा लिया जाएगा। उसके बाद जैसे ही और जैसे ही आपका फिजिकल होता है तो आपका तो तुरंत पता चल जाता है वो चिप के जरिए कि आप पास हुए हैं या फेल हुए हैं और आपका फिजिकल निकला है या नहीं। और उसके बाद जो है आपका मेरिट निकाल के फिर डीवी के लिए one is to one ratio में स्टूडेंट को बुलाया जाना, फिर वहाँ पे भी जो अनफिट होंगे उनके लिए फिर सेकंड पैनल भी निकालना है। ऐसे भी ग्रुप डी में तो पैनल बहुत सारे आते हैं, तो यहाँ पे भी ये प्रोसेस लंबा चलने वाला है। तो इसलिए रेलवे को अगर सही समय पर रिजल्ट देना है तो उसको हर हालत में जो है नवंबर के एंड तक तो रिजल्ट देना ही होगा। और अगर आप लोग बहुत सारे ऐसे होंगे जो कि अभी तक इस बात पर ध्यान नहीं दे रहे होंगे, इसे हल्के में ले रहे होंगे कि रिजल्ट जब आएगा तब जाके फिजिकल की तैयारी करेंगे, तो ऐसा मत कीजिए, अभी से आप शुरू कर दीजिए क्योंकि आपका बहुत ज़्यादा समय नहीं है। और अगर जिन लोगों ने पहले रनिंग की उसके लिए तो ओके है, लेकिन जो लोग नए हैं उनको दिक्कत हो सकती है। तो एक अच्छा क्वालिटी का जूता खरीदें जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, और उसके बाद अपने रनिंग में अभी से जुड़ जाएँ। तो आज का रहा अपडेट यहीं तक, आपसे फिर मिलते हैं अगले नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।